नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel engineer Gopal Patel पर। सो फ्रेंड्स, आज हम लोग साइंस सुपर सीरीज का सेट फोर देखेंगे, ठीक है। इससे पहले हम लोगों ने पचहत्तर क्वेश्चन कंप्लीट कर लिया है, आज हम लोग छिहत्तर से हंड्रेड क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो आइए हम लोग छिहत्तर नंबर क्वेश्चन शुरू करते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, ये सभी क्वेश्चन में जब थाउजेंड क्वेश्चन हो जाएंगे तो सभी का एक साथ मैं पीडीएफ बनाकर आप लोग को telegram channel पर अपलोड कर दूंगा, ठीक है। अगर आप लोग telegram channel पर नहीं जुड़े हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप लोग telegram channel को ज्वाइन कर लें, ठीक है। इससे telegram channel पर आप लोगों को जो भी notification, important notification, important news या फिर लेटेस्ट वैकेंसी आती है उसके बारे में आप लोगों को telegram channel पर सूचना दिया जाता है, ठीक है। तो आइए हम लोग छिहत्तर नंबर क्वेश्चन शुरू करते हैं। चेचक के टीके को सर्वप्रथम किसने तैयार किया था? तो चेचक के टीके का सर्वप्रथम आविष्कार एडवर्ड जेनर ने किया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन देखते हैं। निम्न में रक्त दाब मापक यंत्र कौन सा है? तो रक्त दाब मापक यंत्र है स्फिग्मोमैनोमीटर, ठीक है। और आप लोग और नोट कीजिएगा जो मैं एक्स्ट्रा पॉइंट बताऊंगा, जैसे देखिए आमीटर, आमीटर से हम लोग क्या मापते हैं? तो धारा, ठीक है। आमीटर से करंट मापा जाता है, पायरोमीटर से उच्च तापमान मापा जाता है, ठीक है, और एनीमोमीटर से वायु की गति या शक्ति, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सेवेंटी नम-, सेवेंटी एट, प्रथम जीव की उत्पत्ति कहाँ हुई थी? तो प्रथम जीव की उत्पत्ति हुई थी जल में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुवांशिकता के जन्मदाता किसे कहा जाता है? ठीक है, यानी जेनेटिक्स का फादर ऑफ जेनेटिक्स किसे कहा जाता है? तो father of genetics Gregor Mendel को कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट्टी, रडार का आविष्कार किसने किया था? तो र-, रडार का आविष्कार किया था रॉबर्ट वाटसन वाट ने, ठीक है। और र-, रडार का फुल फॉर्म क्या होता है? तो रडार का फुल फॉर्म होता है radio detection and ranging. Next question, question number eighty one, myoglobin में कौन सा धातु होता है? तो मायोग्लोबिन में लोहा धातु उपस्थित होता है, ठीक है। और लोहा को हम लोग एफ ई से डिनोट करते हैं। और इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है? तो इसका एटॉमिक नंबर होता है ट्वेंटी सिक्स। और सोना को हम लोग ए यू से डिनोट करते हैं, इसका एटॉमिक नंबर होता है सेवेंटी नाइन, ठीक है। तांबा को हम लोग सी यू से डिनोट करते हैं और इसका एटॉमिक नंबर होता है ट्वेंटी नाइन। और चांदी का, चांदी को हम लोग ए जी से डिनोट करते हैं और इसका एटॉमिक नंबर होता है फोर्टी सेवन। जो मैं एक्स्ट्रा पॉइंट बताऊंगा आप लोगों को वो सब आप लोग नोट करते जाइएगा, जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एटी टू देखते हैं, पीतल किन धातुओं का मिश्रण होता है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है, ठीक है, कि पीतल किन धातुओं का मिश्रण होता है। ऑप्शन है copper plus tin, option B copper plus सीसा plumbum, option C copper plus zinc, या फिर option D टीन प्लस जिंक, ठीक है। तो इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है, ठीक है। और वीडियो पूरा देखिए और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप चैनल पर हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर दें। क्वेश्चन नंबर 83 देखते हैं, गेहूं की खेती के लिए किस उर्वरक का उपयोग करते हैं? तो गेहूं की खेती के लिए नाइट्रोजन का उप-, और उर्वरक का उपयोग करते हैं, ठीक है। मतलब जिस उर्वरक में नाइट्रोजन की अधिकता होती है उसमें हम लोग गेहूं की खेती का उपयोग करते हैं, ठीक है। और नाइट्रोजन को हम लोग केमिस्ट्री जोड़ें तो नाइट्रोजन को एन टू से डिनोट करते हैं और इसका एटॉमिक नंबर होता है सेवन, ठीक है। तांबा को तो मैंने बता दिया आप लोगों को, लोहा लोहा का भी बता दिया, ठीक है। और पोटेशियम को हम लोग के से डिनोट करते हैं और इसका एटॉमिक नंबर होता है नाइनटीन। क्वेश्चन नंबर एट्टी फोर देखते हैं, सोना को किस में घोला जा सकता है? तो सोना को एक्वारेजिया में घोला जा सकता है, ठीक है। सोना को एक्वारेजिया में घोला जा सकता है। और एक्वारेजिया का सूत्र क्या होता है? एक्वारेजिया का सूत्र आप लोग नोट कीजिएगा, three H C L plus one H N O three, ठीक है, यानी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल प्लस नाइट्रिक अम्ल, ठीक है। और ये दोनों सांद्र होता है, ये भी आप लोग नोट कर लीजिएगा कि सांद्र सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और सांद्र नाइट्रिक अम्ल, ठीक है, जिसमें हाइड्रो हाइड्रोजन क्लोराइड यानी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का तीन पार्ट होता है और नाइट्रिक अम्ल का एक पार्ट, यानी three is to one ratio होता है। Next question, question number eighty five देखते हैं, शक्कर के किण्वन से क्या बनता है? तो शक्कर के किण्वन से इथाइल अल्कोहल बनता है, ठीक है। और इथाइल अल्कोहल का सूत्र क्या होता है? तो इथाइल अल्कोहल का सूत्र होता है C two H five O H, ठीक है, C two H five O H. वहीं अगर आपको मिथाइल अल्कोहल पूछे तो मिथाइल अल्कोहल का सूत्र होता है C H three O H, ठीक है। एसिटिलीन का सूत्र क्या होता है? तो एसिटिलीन का सूत्र होता है सी टू एच टू, ठीक है। Next question, question number eighty six, atomic number of plumbum, यानी सीसा का एटॉमिक नंबर कितना होता है? तो सीसा का एटॉमिक नंबर होता है एटी टू, ठीक है। और सीसा को हम लोग क्या कहते हैं, एक और नाम जाना जाता है, सीसा को अतिशीतित द्रव भी कहा जाता है, ठीक है, सीसा को अतिशीतित द्रव भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर एट्टी सेवन देखते हैं, प्लांक स्थिरांक का मान कितना होता है? तो फ्रेंड्स इसका भी आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है, ठीक है। ये मैं क्वेश्चन आप लोग इसलिए कमेंट में बताता हूँ कि आप लोग इसका कमेंट में आंसर दीजिए कि मैं देखना चाहता हूँ कि आप लोग वीडियो पूरा देख रहे हैं कि नहीं। अगर आप अपने एग्जाम को लेकर सीरियस हैं तो वीडियो को पूरा देखें, ठीक है, क्योंकि अब हाल में एक से दो मंथ के अंदर आप लोगों का एग्ज़ाम शुरू हो जाएगा, ठीक है। चाहे R R B N T P C का जो बचा हुआ एग्ज़ाम है, R R C group D है, NFC है जो 28 अप्रैल को होने वाला था, ठीक है फ्रेंड्स, या फिर आईजीसीआर है, ठीक है। तो क्योंकि कोविड का केस अब बहुत ही कम आ रहा है, तो अब धीरे धीरे सभी राज्यों से लॉकडाउन खुल रहा है, तो अब है आशा है कि अब एग्जाम आप लोगों का जल्द से जल्द शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए कि प्लांक स्थिरांक का मान कितना होता है। इस वैसे इसका आप लोग एसआई यूनिट, एसआई यूनिट जान लीजिए क्या होता है, जूल सेकेंड, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 88 देखते हैं, क्लोरोफिल में कौन सी धातु पाई जाती है? तो क्लोरोफिल में मैग्नीशियम धातु पाई जाती है, ठीक है। और मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर होता है 12, और एल्युमिनियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है? एल्युमिनियम का 13, कैल्शियम का 20 और लोहा का मैंने बताया था 26, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 89 देखते हैं, किस गैस को स्ट्रेंजर गैस के नाम से जाना जाता है? तो स्ट्रेंजर गैस के नाम से जेनॉन को जाना जाता है, ठीक है। यह कौन सा है ग्रुप का है? तो यह 18वां ग्रुप का है, ठीक है। इसे हम लोग नोबेल ग्रुप भी कहते हैं। और कहाँ से शुरू होता है? तो यह होता है helium, helium, neon, argon, krypton, xenon, फिर रेडॉन, ठीक है। तो हीलियम का कितना हो गया एटॉमिक नंबर? हीलियम का एटॉमिक नंबर 2, नियॉन का 10, आर्गन का 18, क्रिप्टॉन का 36, जेनॉन का 54 और रेडॉन का 86, ठीक है। आप लोगों ने पढ़ा होगा फ्रेंड्स कि किसी भी परमाणु के बाह्यतम कक्षा में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या क्या फार्मूला होता है? टू एन स्क्वायर, ठीक है। तो इसी फार्मूला पर आपका बैठता है। जैसे एन का मान वहाँ रखिएगा तो हीलियम का मान, हीलियम का एटॉमिक कितना आ गया? 2, ठीक है, क्योंकि उसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या 2 गई। और जो इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है वही प्रोटॉन की संख्या होती है, वही परमाणु संख्या होती है, ठीक है। और यहाँ पर एन का मान आप लोग 2 रखिएगा तो 2 गुना 2 का स्क्वायर कितना हो गया? 4, यहाँ से 8, 2 प्लस 8 हमारा 10 हो गया, ये हो गया नियॉन का। उसी तरह फ्रेंड्स ये आगे बढ़ते रहता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 90, पृष्ठ तनाव का ऐसा यूनिट क्या होता है? तो पृष्ठ तनाव का ऐसा यूनिट होता है न्यूटन प्रति मीटर, ठीक है। Next question, question number 91, बल किसका गुणनफल है? तो बल किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, ठीक है, यानी एफ बराबर एम में, जहाँ पर एम हो गया हमारा किलोग्राम और ये हो गया एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन का क्या हो गया सूत्र? मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पर मिस्टेक हो गया फ्रेंड्स लिखने में, देखिए यहाँ पर होगा किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, ठीक है। यहाँ से आप लोग सुधार लीजिएगा, यहाँ पर मिस्टेक हो गया है। Next question, question number 92, telescope की खोज किसने किया? तो टेलीस्कोप की खोज गैलीलियो गैलीली ने की थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 93, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, एल्युमिनियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होता है? तो इलेक्ट्रो एल्युमिनियम का सूत्र क्या होगा फ्रेंड्स? एल, ठीक है, और इसका एटॉमिक नंबर हो गया 13। इसको हम लोग जब तोड़ेंगे तो कैसे टूटता है? 2 8 तीन, ठीक है। अगर आप लोगों ने ज़रा से भी पढ़ा होगा इलेक्ट्रॉनिक विन्यास तो आप लोगों को पता होगा, ठीक है। तो इसका ऑप्शन हो गया बी। क्वेश्चन नंबर 94, प्रथम भारतीय उपग्रह कब छोड़ा गया था? तो प्रथम भारतीय उपग्रह 1975 ईस्वी में छोड़ा गया था, ठीक है। अगर आपको डेट पूछे तो यह हो जाएगा 19 अप्रैल 1975, ठीक है। जिसका नाम क्या था? जिसका नाम था आर्यभट्ट, ठीक है, आर्यभट्ट। और ये कहाँ छोड़ा गया था? तो यह छोड़ा गया था रूस के बैंकानूर से, ठीक है। Next question, question number 95, electron की खोज किसने की? तो इलेक्ट्रॉन की खोज की थी जे जे थॉम्सन ने, ठीक है। कब? अठारह सौ संतानवे ईस्वी में। वहीं अगर पूछे कि प्रोटॉन की खोज, तो प्रोटॉन की खोज की थी गोल्डस्टीन ने, ठीक है। प्रोटॉन की खोज की थी गोल्डस्टीन ने, कब? तो यह 1911, ठीक है। और चैडविक ने किसकी खोज की थी? तो चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज की थी, ठीक है। न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? चैडविक, 1932 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन है? तो सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह है बृहस्पति यानी जुपिटर। और इसके उपग्रहों की संख्या कितनी है? तो इसके उपग्रहों की संख्या 82, ठीक है, 82, सॉरी, इसके उपग्रहों की संख्या फ्रेंड्स 79। इसके उपग्रहों की संख्या सबसे अधिक नहीं है बट उससे कम है। सबसे अधिक है शनि का, शनि ग्रह का सबसे अधिक उपग्रह है 82, उसके बाद है बृहस्पति का 79, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक पिकोमीटर किसके समान होता है? तो एक पिकोमीटर 10 के पावर माइनस बारह मीटर के समान होता है। क्वेश्चन नंबर 98, परमाणु में उपस्थित सबसे भारी कण कौन है? तो परमाणु में उपस्थित सबसे भारी कण होता है न्यूट्रॉन, ठीक है। मैंने बताया था कि न्यूट्रॉन का भार कितना होता है, one point six seven eight two गुने दस के पावर माइनस सत्ताईस किलोग्राम, ठीक है। Next question, question number 99, G यानी ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, बड़ा जी से हम लोग ग्रेविटेशनल कांस्टेंट को डिनोट करते हैं। इसका एस आई यूनिट क्या होता है? तो इसका एस आई यूनिट होता है फ्रेंड्स न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति किलोग्राम स्क्वायर, ठीक है। आ, आप लोगों को इसका वैल्यू का मान कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, ठीक है, कि ग्रेविटेशनल कांस्टेंट का वैल्यू कितना होता है, इसका आप लोग मान कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, ठीक है। और आज का last question friends, set four हमारा आज समाप्त हो जाएगा, ठीक है। 100 क्वेश्चन, मधुमक्खी पालन के अध्ययन क्या कहते हैं? तो मधुमक्खी पालन के अध्ययन को एपीकल्चर कहा जाता है, ठीक है। और फाइकोलॉजी में शैवालों का अध्ययन करते हैं, हॉर्टिकल्चर में बागवानी, ठीक है, जैसे फल फूल सब्जी, और डेंड्रोलॉजी में वृक्षों एवं झाड़ियों का अध्ययन करते हैं, ठीक है। डेंड्रोलॉजी में वृक्षों एवं झाड़ियों का अध्ययन करते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, ठीक है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friends.